हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज देखेंगे Synchronous Detection. इससे पहले हम लोगों ने देख चुके हैं, हम लोग देख चुके हैं कि स्क्वायर लॉ डिमोडुलेशन क्या होता है और इन्वेलप डिमोडुलेशन क्या होता है, ठीक है। पर अगर ये पूछा जाए कि इन तीनों जो आप स्क्वायर Synchronous Detection को भी लेकर अगर इन तीनों में से पूछा जाए कि इन तीनों वेव में को over modulated over modulated wave को में से इन तीनों वेव में से ओवर मॉड्यूलेटेड वेव किसे डिमोडुलेट नहीं करता है, तो उसका आंसर क्या होगा? इन्वेलप डिटेक्टर। पर जो आप Synchronous डिटेक्टर का हम लोग देखेंगे तो सिंक्रोनस डिमोडुलेशन जो होता है किसी भी प्रकार के वेव फॉर्म को डिमोडुलेट कर सकता है, ये किसी भी प्रकार के वेव फॉर्म को डिमोडुलेट करता है, मतलब कोई भी कैसा भी किसी टाइप का आ जाए तो। पर ये होता क्या है कि मतलब इसको यूज़ हम हम लोग नहीं करते हैं, पर क्यों? तो इसका सर्क्यूटरी डिजाइन होता है बहुत ज़्यादा लेंदी होता है, बहुत ज़्यादा लेंदी होने के कारण से हम लोग इसको यूज़ नहीं करते हैं और इन्वेलप डिटेक्टर को हम लोग यूज़ करते हैं। मॉड्यूलेशन इंडेक्स देखे थे ना, हाँ, less than greater than is equal to one, तो वो उसको वो ईजी होता है, वो सबसे सरल होता है, तो इसलिए हम लोग सबसे ज़्यादा इन्वेलप डिटेक्टर को यूज़ करते हैं। चलिए पढ़ते हैं आप इसे कि क्या होता है। तो ये होता है क्या, जिसमें हम लोग जब इनपुट करते हैं तो इनपुट हमारा मैसेज मैसेज सिग्नल होता है, मैसेज सिग्नल होता है, तो वो क्या होता है, मैसेज सिग्नल गया, मैसेज सिग्नल क्या होता है, मॉडुलेट होके मॉडुलेट होके मॉडुलेट होता है और उस उसके साथ कैरियर सिग्नल जो होता है, कैरियर सिग्नल ऐड होके, कैरियर सिग्नल ऐड होके क्या करता है, ट्रांसमिट होता है, ट्रांसमीटर ट्रांसमिट करता है, ट्रांसमीटर ट्रांसमिट किया, पर रिसीवर जो इसी रिसीवर एंड पर जो मॉडुलेशन मॉडुलेट एंड है हमारे पास, वही जो मॉडुलेट आएगा, मॉडुलेट सिग्नल आएगा, एस एम टी आएगा, तो वो क्या करता है, मल्टीप्लायर के और कैरियर सिग्नल जो होता है मल्टीप्लाई, दोनों के मल्टीप्लायर से मल्टीप्लायर के थ्रू पास करता है और दोनों मल्टीप्लिकेशन होकर लो पास फिल्टर एल पी एफ से पास होता है और जिसके बाद हम लोगों को मैसेज सिग्नल हमारा एम टी, हमारा मैसेज सिग्नल हम एट लास्ट मिलता है। तो ये दो तरीका से होता है, एक फ्रिक्वेंसी सिंक्रोनाइजेशन और दूसरा होता है फेज सिंक्रोनाइजेशन। तो चलिए देखते हैं आप क्या कैसे वर्क करता है, ठीक है। तो देखिए पहला केस में एज्यूम करते हैं कि ये होता है as a local oscillator, output जो होता है A C cos two pi F C T, ये हो गया हमारा फ्रीक्वेंसी सिंक्रोनाइजेशन। देखिए ये ए सी लोकल ऑसिलेटर, ठीक है। देखिए यहाँ इनपुट हो गया, एक कैरियर फ्रीक्वेंसी हो गई ना, कैरियर फ्रीक्वेंसी, और यहाँ एस ए एम टी हो गया। एस ए एम टी हमारे पास क्या है, एस ए एम टी हमारे पास है A C into one plus K M T eight cos two pi F C T. अगर इस ब्रैकेट को ओपन किया जाए तो क्या आएगा, A C A C cos A C cos two pi F C T plus A C K M T cos two pi F C T. अगर मल्टीप्लाई देखिए यहाँ मल्टीप्लाई है ना, लोकल ऑसिलेटर इसी को कहते हैं हम लोग। यहाँ जो लोकल ऑसिलेटर यहाँ लगा है इसके थ्रू मल्टीप्लाई होके जो मॉडुलेटेड सिग्नल है उससे मल्टीप्लाई होके एल पी एफ से पास करता है। तो लोकल ऑसिलेटर हमारे पास कैरियर फ्रिक्वेंसी क्या है, A C cos two pi F C T. तो लोकल ऑसिलेटर देखिए यहाँ से मल्टीप्लाई होगा के सी एम टी और सी टी, तो मल्टीप्लाई करने के बाद क्या होता है, देखिए दोनों मल्टीप्लाई, तो A C cos two pi F C T plus A C K M T cos two pi F C T into A C cos two pi F C T. अगर दोनों को मल्टीप्लाई किया जाए तो क्या होगा, A C A C A C square cos two pi F C T into cos two pi F C T, तो cos square two pi F C T. यहाँ से आप मल्टीप्लाई इसको करते हैं A C square K M T, यहाँ हो गया फिर cos two cos square two pi F C T. पर कॉस स्क्वायर एक्स हमें पता है कि one plus cos two x होता है, one plus cos two x. अगर ब्रैकेट इसको cos square two pi F C T को हम, हम तोड़ें, ब्रेक करें तो क्या होगा, A C square one plus cos four pi F C T. और इसको भी ब्रेक किया जाए तो क्या होगा, A C A C square K M T upon two one plus cos four pi F C T. अगर इस इन दोनों टाइप तरह से मतलब ब्रैकेट को, इन दोनों ब्रैकेट को ओपन किया जाए तो क्या होगा, A C square upon two और A C square upon two, फिर A C square upon two into cos four pi F C T यहाँ आएगा, फिर A C A C square K M T upon two हो गया। और फिर यहाँ आता है A C square K M T upon two into cos four pi F C T. पर देखिए अब क्या है, अब हमें तो ये मिल गया मॉडुलेटेड जो मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई से मिल गया हमें आउटपुट, यहाँ से आउटपुट मिल चुका है, इसका आउटपुट मिल गया। पर अब क्या करेगा, एलपीएफ से पास करेगा। एलपीएफ से पास करने का मतलब क्या हुआ, लोकल पास मतलब लो लो पास फिल्टर हुए। तो लो पास फिल्टर क्या करेगा, लो सिग्नल को पास करेगा हमेशा, हाई सिग्नल को पास नहीं करेगा। तो मतलब लो सिग्नल हमारे पास क्या है, एसी ही, देखिए A C square upon two ये नहीं होगा क्योंकि ये आ, ये नहीं होगा, लोकल देखिए एम्पलीट्यूड है। और A C square upon two cos four pi F C T, तो फोर पाई के कारण ये पास नहीं होगा। अब ये देखिए A C square K M T upon two, ये कि हमारा मैसेज सिग्नल है, यही तो हमारे पास है, मैसेज सिग्नल ही तो हमें चाहिए एट लास्ट, तो ये हमारे मिल जाता है यहाँ से। फिर यहाँ देखिए A C square K M T upon two cos four pi F C T, ये भी नहीं चाहिए, ये भी नहीं मिलेगा क्योंकि फोर पाई यहाँ है। तो देखिए at last L P F output क्या हो गया, A C square K M T, ठीक है। तो देखिए ये हो गया हमारा फ्रीक्वेंसी सिंक्रोनाइजेशन। पर अगर फेज डिफरेंस होता है, देखिए फेज डिफरेंस का मतलब क्या कहते हैं, जैसे इनपुट में अगर इनपुट में हमारे पास इनपुट हमारे पास क्या है, ये अगर इनपुट देखा जाए हमारे पास इनपुट हमारे पास क्या है, A C cos two pi F C T, और पर, पर जब आउटपुट में लेते हैं आ, जब आउटपुट में लोकल ऑसिलेटर से मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होता है, कुछ फेज डिफरेंस होता है। कुछ फेज डिफरेंस कितना होता है लोकल ऑसिलेटर से पास करने के बाद, तो A C cos two pi F C T ये हमारा होता है, ये फेज डिफरेंस। तो लोकल ऑसिलेटर ये हो गया हमारे पास। और जो मैसेज मैसेज सिग्नल देखिए, लोकल ऑसिलेटर यहाँ क्या होगा, A C cos two pi F C T plus phi, S M T input हो गया हमारे पास। हाँ, तो ये मल्टीप्लाई से मल्टीप्लाई होगा। तो चलिए मल्टीप्लायर से मल्टीप्लाई करते हैं यहाँ पर, S M T into A C cos two pi F C T. अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई किया जाए तो क्या आ, निकल के आएगा एट लास्ट हमारे पास मैसेज सिग्नल। डायरेक्ट हम लोग देखते हैं output A multiply multiply output A C square upon two K M T into cos phi, ठीक है, ठीक है। अब पर देखिए यहाँ कॉस, यहाँ फेज डिफरेंस है, यहाँ कुछ फेज डिफरेंस है, कॉस फाइव के कारण कुछ फेज डिफरेंस होता है। पर अगर जब हम जीरो लेते हैं, फाइव इक्वल टू जीरो लेते हैं, तो हमारे पास आउटपुट आता है A C square K M T. पर वही अगर कॉस फाइव फाइव की वैल्यू अगर हम नाइन्टी कर देते हैं तो ज़ीरो आ जाती है आउटपुट की वैल्यू। तो देखिए इससे क्या होता है, इससे हमें हम ये देख सकते हैं कि अलग अलग फेज डिफरेंस पर अलग अलग फेज पर अलग अलग आउटपुट हमें नहीं मिलता है। पर ये जो आउटपुट ज़ीरो निकला तो ये इसे हम कहते हैं quadrature null effect, Q N Q N E, मतलब क्वाड्रे, मतलब इससे ये क्वेश्चन यहाँ अराइज होता है कि मतलब देखिए कि मतलब कौन सा, अगर ये पूछा जाए कि कौन सा मतलब होता है जो क्वाड्रेचर नल इफेक्ट से मतलब डिमोडुलेटेड इफेक्टेड होता है, तो कौन सा होगा, सिंक्रोनाइजेशन डिमोडुलेशन, डिमोडुलेशन, ठीक है, डिटेक्टर क्यू एन ई से इफेक्टेड होता है। तो ये हम देख रहे हैं कि मतलब अलग-अलग जो फेज डिफरेंस है उससे अलग-अलग आउटपुट हमें मिल रहा है। तो अलग-अलग आउटपुट मिल रहा है तो इसको एक कांस्टेंट करने के लिए हम लोगों को क्या करते हैं, एक अलग से सर्किट हम लोग इसमें कनेक्टेड करते हैं। तो जिसके कारण से हमारा जो होता है एच डी होता है, एच डी वेरी कॉम्प्लेक्स हो जाता है, सिंक्रोनाइज डिटेक्टर बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाता है, बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाता है। तो जिसके कारण से हम लोग इसको यूज नहीं करते हैं और हम लोग इन्वेलप डिटेक्टर को यूज़ करते हैं इस, इसी कारण से, ठीक है। चलिए देखिए, the the demodulation of A M S D is affected by Q N E, quadrature null effect, ठीक है। तो अगर एडवांटेज देखा जाए, अगर ओवरऑल हम तीनों पढ़ चुके हैं, ओवरऑल एडवांटेज देखा जाए ए एम का, तो एडवांटेज क्या है हमारे पास? Primary advantage is that is that the demodulation is simple. Demodulation हमारा सिंपल होता है। हम लोग this is one, this is used for long distance communication, हम लोग इसको लॉन्ग डिस्टेंस के लिए यूज़ कर सकते हैं। पर ड्रॉबैक क्या है हमारे पास, इसका ड्रॉबैक है ट्रांसमीटर पावर is wasted. हम लोग देख चुके हैं कि ट्रांसमीटर पावर हमारे पास जो स्क्वायर लॉ डिमोडुलेटर था उसमें हम लोग देख रहे थे कि बहुत ज़्यादा हमारे पास जो होता है ट्रांसमीटर पावर वेस्टेज हो जाता है। It's need it needs high transmitter bandwidth, bandwidth भी हमें डबल चाहिए, बैंडविथ हमें डबल लग रहा था, तो इसके कारण से इसकी ड्रॉबैक हो जा रही है। Highly affected by noise, noise भी हमें आ रहा था इसमें, तो नॉइज़ को भी अफेक्ट कर रहा था नॉइज़ के कारण। एक ये जो अब लास्ट वन जो था एच डी मतलब सिंक्रोनाइजेशन डिटेक्टर जो होता है वो क्यू एन ई से अफेक्टेड था, अफेक्टेड था।
आ, मतलब क्वाड्रेचर नल इफेक्ट था। तो अगर इसका एप्लीकेशन देखा जाए कि मतलब ओवरऑल एएम का एप्लीकेशन देखा जाए तो क्या होगा, एएम का एप्लीकेशन होता है it is perform by perform to used broadcasting point to point, point to multi point. हम लोग यहाँ से क्या कर सकते हैं, पॉइंट टू मल्टी पॉइंट, एक से ज़्यादा को मतलब कनेक्टेड कर सकते हैं, एक मतलब एक से ज़्यादा को रिसीवर मतलब रिसीव कर सकता है रिसीवर, मतलब हाँ, एक टाइम में। तो ट्रांसमिट करेंगे एक ट्रांसमीटर और एक से ज़्यादा रिसीवर हम लोग कर सकते हैं यहाँ पर, तो ये इसका एप्लीकेशन हो जाता है। अगर यही यही है, अगर हम तीनों देख लिए, अगर किसी को यहाँ इस तीनों में कुछ डाउट होता है तो हम लोग हमसे पूछ सकते हैं। पर देख लिया कि क्वाड क्वाड जो Synchronous Detector होता है वो हम लोग यूज़ नहीं करते मैक्सिमम, पर जो ये होता है इन्वेलप डिटेक्टर होता है वो उसको हम लोग यूज़ करते हैं, मेनली वही यूज़ किया जाता है हमारे पास एएम में। तो इससे मैक्सिमम क्वेश्चन आता है आप लोगों को गेट में भी और इसमें भी आता है यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन में भी, ठीक है। अगर किसी को कुछ डाउट होता है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। चलिए ओके, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, बाय, thank you.